क्लास आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना लेक्चर जहाँ हमने लास्ट टाइम इसको ड्रॉप किया था। This is gradual and abrupt speciation ठीक है, उस दिन हमने रिप्रोडक्टिव और जियोग्राफिकल आइसोलेशन पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे gradual and abrupt speciation Speciation occur when gene pool of a population is somehow reproductively isolated from other population of a parent species and no longer gene flow occur between them. मतलब एक जीन पूल है। जीन पूल किसे कहते हैं? एक पॉपुलेशन के अंदर जो सेट ऑफ़ जीन्स होते हैं, हम उन्हें जीन पूल कहते हैं। ठीक है? अगर एक पॉपुलेशन जो है दूसरी मतलब अपनी पेरेंट पॉपुलेशन से मतलब अगर सौ लोग हैं, उनका एक, उनकी एक पॉपुलेशन है तो उसमें जो ट्वेंटी फाइव है, वो मूव कर जाएँगे किसी और जगह पे तो मतलब वो क्या कर गए, वो जीन जो उनका पूल है, वो क्या हो गया, आइसोलेट हो गया, ठीक है? Speciation occur when the gene pool of a population is somehow reproductively isolated. ठीक क्या हो गया, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट मतलब अब वो ट्वेंटी फाइव जो इंडिविजुअल्स हैं, वो सेवेंटी फाइव के साथ रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, ठीक है? रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड हो गए हैं अपनी पेरेंट पॉपुलेशन से, और अब उनके अंदर जीन फ्लो भी पॉसिबल नहीं है, तो हम उसे क्या कहते हैं, ये क्या है, स्पेसिएशन। क्लियर? क्लियर कि स्पेसिएशन कब होती है, जबकि पेरेंट पॉपुलेशन से कुछ पॉपुलेशन जो है वो किसी भी बैरियर की वजह से अलहदा हो जाती है, ठीक है, और उसे अलहदा हुए हुए काफ़ी टाइम हो जाता है, long period, after long period वो क्या होता है, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट कर जाते हैं। अब उस जीन पॉपुलेशन के अंदर या उस जीन पूल के अंदर जीन फ्लो नहीं रहता, तो हम उसे क्या कहते हैं, ये क्या हो गया है, स्पेसिएशन, मतलब कि न्यू स्पीशी बन गई है। क्लियर? नेक्स्ट है, on the basis of period taken in speciation following are types of mechanism of speciation, कि कितना टाइम लगता है न्यू स्पीशी को बनने में, इस बेस के ऊपर हम स्पेसिएशन को दो मैकेनिज्म में डिवाइड करते हैं। First is gradual speciation, second is abrupt or instantaneous speciation. Okay, सबसे पहले हम देखते हैं gradual speciation. Gradual speciation क्या होता है? gradual का आपको नाम से पता चल रहा है, जो कि स्लो है, आहिस्ता आहिस्ता है। gradual डाइवर्जेंस ऑफ पॉपुलेशन, मतलब पॉपुलेशन डाइवर्ट डाइवर्जेंस का मतलब होता है अलहदा होना, सेपरेट आउट होना, कि पॉपुलेशन क्या हो रही है, डाइवर्ज हो रही है, एक दूसरे से अलहदा हो रही है, लेकिन ग्रेजुअली, आहिस्ता आहिस्ता, due to accumulation of variation. और ये gradual डाइवर्जेंस ऑफ पॉपुलेशन क्यों आती है? Due to the accumulation of variation, क्योंकि वेरिएशन आ रही होती है, चेंजेस आ रही होती है, आहिस्ता आहिस्ता चेंज, जिस तरह हम में आहिस्ता आहिस्ता से चेंज आता है, When we were in tenth and now हमें कितना डिफरेंस है। लेकिन हमें कभी महसूस नहीं हुआ, रोज़ अगर हम देखते हैं तो हम अपने आप को सेम ही फील करते हैं। तो ये एक्चुअली क्या होता है? gradual चेंज है। तो ये gradual डाइवर्जेंस ऑफ पॉपुलेशन किस वजह से आती है? एक्यूमुलेशन ऑफ वेरिएशन की वेरिएशन होती जा रही है एक के बाद दूसरी, जिसकी वजह से क्या होता है? Okay due to accumulation of variations over long time मतलब कि ओवर लॉन्ग टाइम ठीक है, बहुत देर तक जो वेरिएशन है वो अक्यूमुलेट होती रहती है, जिसकी वजह से gradual डाइवर्जेंस पॉपुलेशन में आती जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से ग्रेजुअली ऐसे होता है कि बहुत टाइम के बाद जब अक्यूमुलेशन जो है वो ज़्यादा हो जाती है कि अब दोनों जो पॉपुलेशन हैं जिससे हम पहले बात करके आए हैं कि वो रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट कर जाती है, ठीक है। gradual अक्यूमुलेशन तो हो रही है ओवर लॉन्ग टाइम ठीक है gradual divergence of population due to accumulation of variation over long time ये प्रोसेस तो चल रहा है, लेकिन स्पीशी कब बनेगी? जब अक्यूमुलेशन इस लेवल तक पहुंच जाएगी कि अब उनमें रिप्रोडक्शन नहीं हो सकती, वो रिप्रोडक्टिवली क्या हो जाएगी? आइसोलेट कर जाएगी, तो फिर क्या होगी? स्पेसिएशन हो जाएगी, न्यू स्पीशी बन जाएगी। Okay, it occurs in two ways, ये दो तरह से हो सकती है gradual speciation. First is allopatric और geographical speciation, second is sympatric speciation. पहले हम देखते हैं एलोपैट्रिक स्पेसिएशन को, कि एलोपैट्रिक स्पेसिएशन में क्या होता है। Original population become separate due to geographical barrier, कि जो ओरिजिनल पॉपुलेशन है वो क्या हो जाती है? सेपरेट हो जाती है किसी भी जियोग्राफिकल बैरियर की वजह से। और आपको पता ही है जियोग्राफिकल बैरियर मैंने आपको लास्ट लेक्चर में पढ़ाए थे कि जियोग्राफिकल बैरियर कौन कौन से होते हैं। क्रीपिंग ग्लेशियर्स हैं, ओशियंस हैं, माउंटेन्स हैं, लैंड ब्रिज है, ठीक है। माइग्रेशन, अगर कोई पॉपुलेशन जो है वो माइग्रेट कर जाती है अपनी पेरेंट पॉपुलेशन से किसी दूसरी जगह पे, तो वो भी किस में आ जाएगा? एलोपैट्रिक स्पेसिएशन में। क्लियर कि original population become separated due to geographical barrier. Allopatric में क्या होता है कि कोई भी ओरिजिनल पॉपुलेशन है वो सेपरेट हो रही है अपने पेरेंटल पॉपुलेशन से जियोग्राफिकल बैरियर की वजह से, ठीक है। Into two or more groups, दो ग्रुप्स में या दो से ज़्यादा ग्रुप्स में। मतलब अगर थाउजेंड इंडिविजुअल्स की पॉपुलेशन है तो उसमें से जो है थ्री हंड्रेड मूव कर गए एक साइड पे, टू हंड्रेड मूव करे एक साइड पे, फाइव हंड्रेड वही के वही है। तो मतलब ये इनमें क्या आ गया है कि ओरिजिनल पॉपुलेशन सेपरेट आउट हो गई है, ठीक है, टू या मोर ग्रुप्स में, ठीक है। Impose restriction of gene flow, अब अब इस तरह के में जीन फ्लो नहीं हो सकता, ठीक है। अगर दो पॉपुलेशन के दरमियान में माउंटेन रेंज है तो ऑब्वियसली वो मूव क्रॉस नहीं कर सकते उसको, क्योंकि वो क्या है उनके दरमियान बैरियर है, बैरियर आ गया ना उनके दरमियान। या अगर दो पॉपुलेशन के दरमियान में ओशन आ गया है, कोई ग्लेशियर आ गया है, तो वो दोनों पॉपुलेशन आपस में मूव नहीं कर सकती, अब उनमें जीन फ्लो नहीं हो सकता। जीन फ्लो किस किस तरह से होता है? अगर आपको आपको याद हो कि जब दो पॉपुलेशन आपस में इंटरब्रीड करती है तो हम उन्हें कहते हैं कि इनका जीन फ्लो हो रहा है। किस पॉपुलेशन का जीन जो है उस पॉपुलेशन में ट्रांसफ़र हो रहे हैं और उसके जीन इधर ट्रांसफ़र हो रहे हैं। इसको हम जीन फ्लो कहते हैं। तो ऑब्वियसली जब कहीं भी बैरियर प्रेजेंट होगा, वो भी माउंटेन्स या ओशन जैसा बैरियर तो ऑब्वियसली दोनों पॉपुलेशन आपस में क्या कर सकते हैं? इंटरब्रीड नहीं कर सकते, उनमें जीन फ्लो नहीं हो सकता ड्यू टू these barriers ठीक है? Regional population become separate due to geographical barriers into two or more groups ठीक है? जिसकी वजह से क्या हो जाएगा? It impose restriction of gene flow due to these barrier कौन से barriers creeping glaciers oceans mountains और माइग्रेशन जिसकी एग्जांपल हमने उसमें पढ़ी थी कि जैसे डार्विन की फिंचेस थी, ठीक है? जो गैलापागोस आइलैंड की और साउथ अमेरिकन जो बर्ड्स हैं, वो डिफरेंट है, ठीक है? मतलब उनकी अगर हम मॉर्फोलॉजी को या एनाटॉमी को स्टडी करें तो पता लगता है कि उनका एंसेस्टर एक है, लेकिन वो जियोग्राफिकल बैरियर की वजह से क्या हो गया सेपरेट आउट ठीक है? और अब उनको, उनके अंदर जो वेरिएशंस है, वो लॉन्ग टर्म हो चुकी है, जिसका मतलब है कि अब ये रिप्रोडक्टिवली क्या है आइसोलेटेड है और ये क्या है, दो डिफरेंट स्पीशीज़ है। ये आपस में जीन फ्लो नहीं कर सकते, इनका डिफरेंट जीन पूल है। क्लियर नेक्स्ट हमारे पास sympatric speciation it occurs in same geographical area but in different ecological और इकोलॉजिकल नीचेस मतलब कि जियोग्राफिकल एरिया एक ही है, लेकिन उसके अंदर जो उनकी नीचेज़ हैं, ठीक है, जैसे हम हैबिटेट या नीचेज़ पढ़ते हैं, जो उनकी नीचेज़ है वो क्या है? डिफरेंट है। It occurs in same geographical area वो डिफरेंट जो पहले एलोपेट्रिक पढ़े हैं, वो डिफरेंट जियोग्राफिकल एरिया था, ठीक है? बैरियर्स की वजह से वो जियोग्राफिकल एरिया क्या था? डिफरेंट और यहाँ पे क्या है? सेम जियोग्राफिकल एरिया है, लेकिन डिफरेंट क्या है? एटियोलॉजिकल या फिर इकोलॉजिकल नीचेस डिफरेंट है। Reproductively isolated by development of biological isolation अब वो रिप्रोडक्टिव आइसोलेटेड कैसे है? जो हमने एलोपैट्रिक में पढ़ा है, वो रिप्रोडक्टिव आइसोलेट किस तरह से होते हैं? क्योंकि उनके अंदर बैरियर आ जाता है, इसकी वजह से वो रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट कर जाते हैं। लेकिन हम कह रहे हैं कि यहाँ बैरियर कोई भी प्रेजेंट नहीं है जियोग्राफिकल एरिया सेम है, लेकिन फिर भी ये क्या है? रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड है किस वजह से? Development of biological isolation barrier इनके अंदर बैरियर कौन सा है? बायोलॉजिकल आइसोलेशन बैरियर है। ये बायोलॉजिकल आइसोलेशन बैरियर क्या होता है? Reproductively isolated by development of biological isolation barriers हम बात करते हैं कि बायोलॉजिकल आइसोलेशन बैरियर्स क्या होते हैं। ओके जी बायोलॉजिकल आइसोलेशन बैरियर्स इस तरह से है, जिस तरह से हमने इकोफीन इकोटाइप पढ़े थे, ठीक है? फिर हमने पहले भी रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन भी और ये जियोग्राफिकल आइसोलेशन में हमने पढ़ा है कि एक ही हैबिटेट है, क्योंकि अगर आप फ़र्स्ट लाइन देखें उसमें लिखा हुआ it occurs in same geographical area ज्योग्राफिकल एरिया सेम है, लेकिन हम क्या कह रहे हैं कि उसकी नीचेज डिफरेंट है। मतलब कि एक एक ही स्पीशी है, एक ही पॉपुलेशन है, लेकिन उसके कुछ इंडिविजुअल्स क्या कर रहे हैं एसिडिक सॉइल में ग्रो कर रहे हैं और कुछ जो है वो बेसिक सॉइल में ग्रो कर रहे हैं। ज्योग्राफिकल एरिया सेम है, लेकिन नीचेज क्या है डिफरेंट है। और जब ये नीचेज डिफरेंट रहेगी और बहुत लंबा अरसा हो जाएगा, परमानेंटली डिफरेंट रहेगी ये नीचेज, परमानेंटली कुछ इंडिविजुअल्स हैं वो एसिडिक सॉइल में ग्रो कर रहे हैं और परमानेंटली कुछ जो है वो बेसिक सॉइल में ग्रो कर रहे हैं, तो obviously with the passage of time उनके अंदर क्या आ जाएगा, चेंज आ जाएगा उनके जीन्स के अंदर। फिर वो क्या हो जाएगी, बायोलॉजिकल आइसोलेशन बैरियर हो जाएगा उनके अंदर, ठीक है। बायोलॉजिकल आइसोलेशन बैरियर की वजह से वो क्या हो जाएगी, रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट कर जाएगी। क्लियर। जियोग्राफिकल बैरियर क्या था कि उनके अंदर माउंटेन या ओशन बैरियर थे। बायोलॉजिकल बैरियर क्या है कि वो डिफरेंट जगह पे ग्रो कर रही है, उनके अंदर डिफरेंट प्रोसेस हो रहे हैं। बायोलॉजिकल आइसोलेशन में क्या होता है कि लिविंग बीइंग के अंदर क्या है, डिफरेंट प्रोसेस हो रहे हैं। जियोग्राफिकल बैरियर क्या होते हैं, जो ज़मीन के ऊपर बैरियर्स हैं। बायोलॉजिकल बैरियर्स क्या है, जो लिविंग बॉडी के अंदर बैरियर्स होते हैं। वो एसिडिक सॉइल में ग्रो कर रहा है उसकी डिफरेंट तरह की डेवलपमेंट और ग्रोथ है, वो बेसिक सॉइल में ग्रो कर रहा है उसकी डिफरेंट तरह की डेवलपमेंट और ग्रोथ है। तो इस तरह बायोलॉजिकल आइसोलेशन की वजह से क्या हो जाता है, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड। इस एग्जांपल में हम क्या लेते हैं, जैसे कि डिफरेंट जो प्लांट्स हैं वो क्या करते हैं, कुछ एसिडिक सॉइल में ग्रो करेंगे एक ही जियोग्राफिकल रेंज के अंदर, कुछ क्या करेंगे बेसिक सॉइल में ग्रो करेंगे। Abrupt speciation is the sudden development of few new species. Gradual क्या है, with the passage of time. Uh, abrupt क्या है, sudden development of new species. तो क्या होगी, रिप्रोडक्टिवली और इकोलॉजिकली आइसोलेटेड होगी, ठीक है। जो abrupt species से भी जो स्पीशीज बनती है वो भी क्या होती है, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट कर जाती है। और किससे आइसोलेट कर जाती है, फ्रॉम the parent species, अपने पेरेंट स्पीशीज से वो आइसोलेट कर जाती है रिप्रोडक्टिवली और ecologically. It may occur by mutation, ये म्यूटेशन से भी हो सकता है, एंड हाइब्रिडाइजेशन और हाइब्रिडाइजेशन से भी हो सकता है। पहले हम देखते हैं mutation. Mutation are large sudden inheritable changes. Mutation क्या होती है, लार्ज सडन और इनहेरिटेबल चेंजेस, कि बहुत ज़्यादा बड़ी चेंजेस होती है, अचानक होती है और नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन कर जाती है। इंडिविजुअल कॉल्ड म्यूटेंट, और जिस इंडिविजुअल के अंदर ये चेंजेस आ रही होती है उसे हम क्या बोलते हैं, म्यूटेंट बोलते हैं। Mutation is a fountain head of variation. Fountain head क्या होता है, जैसे फाउंटेन है, जैसे फाउंटेन होता है, आपने देखा है फव्वारा जो होता है, इसको हम कह रहे हैं कि जो म्यूटेशन है ये फाउंटेन हेड है। आपको पता है कि हेड से क्या होता है, अगर पूरे फाउंटेन के अंदर पानी है लेकिन निकलता कहाँ से है वो, फाउंटेन हेड में से। इसका मतलब है कि जितनी भी वेरिएशन है वो कहाँ से निकलती है, कहाँ से आती है, म्यूटेशन से आती है। तो म्यूटेशन क्या है, वेरिएशन का फाउंटेन हेड है। और जितनी भी जो भी ये आता है न्यू स्पीशीज बनती है इसमें वेरिएशन की वजह से बनती है। और हम कह रहे हैं कि वेरिएशन का फाउंटेन हेड क्या है, mutation.
और जो चीज़ म्यूटेशन काज कर रही होती है, जैसे कोई इन्वायरमेंट है, कोई केमिकल है, उसे हम म्यूटाजेंस बोलते हैं। क्लियर? सिग्निफिकेंस क्या है म्यूटेशन का? Mutation can produce sibling species morphological similar, reproductive and ecological isolated. Mutation की वजह से क्या होता है कि ऐसी सिबलिंग स्पीशीज प्रोड्यूस होती है जो कि मॉर्फोलॉजिकली तो सिमिलर है, दिखने में तो सेम लगती है, लेकिन क्या होता है वो रिप्रोडक्टिवली और इकोलॉजिकली क्या होती है, आइसोलेटेड आइसोलेटेड होती है। कि दिखने में वो क्या है, सेम है, लेकिन वो खुद में आपस में क्या है, रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती। प्रोडक्शन ऑफ सिबलिंग स्पीशी, इसकी एग्जांपल क्या है, ड्रोसोफिला सूडो अब्सक्यूरा और ड्रोसोफिला परसिमिलस, ये दोनों स्पीशीज़ हैं, ये सिबलिंग स्पीशीज़ है, म्यूटेशन के बाद बनी है ये, ठीक है, ये ड्रोसोफिला की स्पीशीज़ है। तो ये दिखने में क्या है, बिल्कुल सिमिलर होती है मॉर्फोलॉजिकल, लेकिन ये क्या है, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड है। एक ही इनका जीनस है ड्रोसोफिला, लेकिन स्पीशी क्या है, डिफरेंट है। एक है सूडो अब्सक्यूरा, दूसरी क्या है, persimilis. Hybridization, different species produce hybrid, ठीक है, डिफरेंट स्पीशीज क्या करती है, हाइब्रिड प्रोड्यूस करती है, नेचुरली और आर्टिफिशियल। ये हाइब्रिड के साथ मतलब कि हाइब्रिड कब बनेगा, जब दो स्पीशीज डिफरेंट स्पीशीज आपस में क्या करेगी, इंटरब्रीड करेगी, तो हम उसे क्या कहते हैं कि ये क्या हुई है, हाइब्रिडाइजेशन हुई है, नया हाइब्रिड बना है, एक न्यू फॉर्म बनी है। और उस हाइब्रिडाइजेशन से भी क्या होती है, स्पीशीज बनती है, स्पेसिएशन होती है। ये नेचुरली भी हो सकती है और आर्टिफिशियली भी हो सकती है। और मोस्टली जो होते हैं हाइब्रिडाइजेशन वो क्या होती है, स्टेराइल। इसकी एग्जाम्पल हम क्या लेते हैं, म्यूल, मतलब कि कुछ फर्टाइल हाइब्रिडाइजेशन भी होती है, लेकिन हम क्या कह रहे हैं कि मोस्टली क्या होती है, स्टेराइल। उसके बाद आ जाता है mutation, hybridization, third one is polyploidy. Polyploidy क्या होती है, डबलिंग ऑफ क्रोमोसोम, मतलब टू एन को हम क्या कर दें, फोर एन कर दें। ये जो हमने ये पढ़ा है म्यूटेशन, हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन के अंदर स्टेरिलिटी किस तरह से आती है, क्योंकि इसके अंदर मियोसिस सही तरह से नहीं हो पाता। जब गमीट फॉर्मेशन हो रही होती है, मियोसिस का प्रोसेस होता है, तो वहाँ पे मियोसिस का प्रोसेस ठीक तरीके से नहीं होता, क्योंकि जो स्टेराइल है उसके अंदर गमीट क्या होते हैं, मिसिंग होते हैं। क्लियर। लेकिन पॉलीप्लॉइडी के अंदर क्या बेनिफिट है हमें कि पॉलीप्लॉइडी के अंदर नॉर्मल मियोसिस होती है, तो नॉर्मल गमीट्स बनते हैं लेकिन डिप्लॉयड गमीट्स बनते हैं। हम कह रहे हैं ना कि टू एन को हम फोर एन में कर सकते हैं, तो टू एन की ऑब्वियसली गमीट्स क्या होंगे, एन एन नंबर के, लेकिन अगर हम डबलिंग कर देंगे तो टू एन की गमीट्स भी क्या बनेंगे, टू एन बनेंगे। तो फिर two N two N fuse करके क्या बना देंगे, फोर एन बना देंगे। क्लियर हो रही है बात? हम कह रहे हैं कि म्यूटेशन के अंदर गमीट्स ही सही तरह से नहीं बनते, ठीक है, लेकिन इसके अंदर बन जाते हैं। क्यों बन जाते हैं? क्योंकि इसके अंदर जो है वो गमीट्स नॉर्मल बनते हैं लेकिन डिप्लॉयड गमीट्स बनते हैं।
ठीक है, गमीट फॉर्मेशन होती है और डिप्लॉयड गमीट्स बनते हैं, लीड्स टू न्यू स्पीशीज, जिसकी वजह से भी क्या होती है, न्यू स्पीशीज बन जाती है। इसकी एग्जांपल क्या है, रेफेनस ब्रासिका। इसमें हम रेफेनस मतलब जो मूली है उसको और ब्रासिका जो कैबेज है उसका क्रॉस कराते हैं, ठीक है, और न्यू स्पीशीज बनती है।
ਕਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ।
ट्रिटिके, second one is triticale. Triticale जो है ये हाइब्रिड है ट्रिटिकम जो है हमारे पास वीट उसके और सीकेल राई जो होती है उसके दरमियान क्रॉस है। ये दोनों क्या है, प्लाइडी पॉलीप्लाइडी बेस्ड हाइब्रिडाइज है, हाइब्रिडाइजेशन से बनने वाली न्यू स्पीशीज़ है। क्लियर, ये हमारा जो टॉपिक है ये हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम अपना नेक्स्ट टॉपिक कंप्लीट करेंगे। आप सब लोग जो है वो अपनी कोर्स आउटलाइंस को ध्यान से देख लें ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि हमारा कौन सा जो है वो कवर हो गया है और कौन सा जो है ना हमारा टॉपिक रह गया है। ये आपका कोर्स है प्लांट सिस्टमेटिक्स। तो प्लांट सिस्टमेटिक्स में हमने ये जो मैंने आपको टॉपिक आज पढ़ा इसमें हमने स्पेसिएशन वाला जो टॉपिक है ना वो पूरा कवर कर लिया, ठीक है। Mechanism of speciation, mutation and hybridization, geographical isolation, reproductive isolation, gradual और abrupt, इसलिए सारा हमने क्या कर लिया, इसको क्लियर कर लिया। ये आप चेक कर लें पूरा, अपने नोट्स भी मैं आपको शेयर कर दूँगी, ठीक है। पहले मैंने कर दिया, ये भी आज भी मैं शेयर कर देती हूँ, ठीक है। Thank you.